हो तो चेंज फेस्बूप पेज नेम इन 2021 सो 2021 में इस स्टेप इन प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाए करना है और अपमें फेस्बूप के पेज के नेम को किस तरीके से चेंज करना है इन 2021 तो यहाँ पर इस स्टेप इन प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाए करना है इन 2021 यहाँ पर जो फेस्बूप का पेज है हम यहाँ पर क्रियेट करते हैं जब हम फॉर्स्ट हम अपने लाइफ में अपने फेस्बूप का पेज क्रियेट करते हैं अपने फेस्बूप के आका के बाद जब हमें देरे-देरे Facebook page के habit हो जाती है देरे-देर हमारा mind खुलने लगता है उस Facebook page को लेके तब हमें जरूरत पड़ती है अपने Facebook के page के name को change करने की अब यहाँ पर problem यह है कि अगर आप mobile में Facebook के page के name को change करने जाएंगे तो आपको यहाँ पर problem आप अपने Facebook के page के name को change नहीं कर पाएंगे अगर आपका एक साल के अंदर अगर आपका Facebook का page है यानि कि आपके Facebook के page को create करके अभी तक one year complete नहीं हुआ है तो आप यह अपने Facebook के page के name को mobile में change नहीं कर सकते है because अभी just आपने Facebook के page की जड़रे स्टार्ट की है अगर अगर आपका old page है Facebook का 2 साल, 2 साल या एक साल के उपर आला तो ऐसे में आप अपने Facebook के page की name को mobile में change कर पाएंगे लेखिन अगर आपका new Facebook page है within one year हुआ है तो ऐसे में mobile से आप अपने Facebook के page की name को change कर पाएंगे आपको error आएगा, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको लिखा रहता हूँ, अब let's say example, यहाँ पर यह एक Facebook का पेज ही मेरा, Take Videos के नाम से, अब मुझे इसका नाम change करना है, mobile में, तो इसके लिए अगर मैं settings में जाता हूँ, तो इसके बाद page info में जाता हूँ, and then यहाँ पर name का option आता है, अगर मैं इस पर tap करता हूँ, तो यहाँ पर यह वाला error आता है, as you can see that, the page you have requested cannot be displayed right now, it may be temporary and available, the link you clicked or may be broken or expired, or you may not have permission to view this page, तो यह error आपको भी 101% आएगा ही, अगर आपका Facebook का page नया है, means within one year हुआ है, तो ऐसे में आपको यह problem face करना पड़ेगा, तो ऐसे में अगर आपको अपने Facebook का page का name change करना है, और अभी क्या भी करना है, तो ऐसे में आप use कर सकते हैं, एक alternative method और वो है यह, आप अपने PC and laptop में जाके अपने Facebook के page के name को change कर सकते हैं, इसका जो access है, यहाँ पर आप अपने laptop और PC में जब करेंगे, तो आपको कोई problem में होगा, आप यहाँ पर इसके पीछे क्या reason है, मुझे नहीं पता, बट I tested, तो अगर आपको अपने Facebook का page का name change करना है, तो आपको PC और laptop यूज़ करना होगा, बिकॉस यह desktop version में allowed है, mobile version में allowed नहीं है, तो यह problem है, अब यहाँ पर अपने Facebook के page का name को change कैसे करना है, लेट में show you the process on, तो इसके लिए मैं एक बात आपको clear करना चाता हो, यहाँ पर आपको desktop in PC में जो सबसे trust worthy browser है, जिस पे आप browse कर सकते हैं, वो है अपना Google Chrome browser, Google Chrome के अलावा आपको कोई भी browser use नहीं करना है, because यह बहुत ही ज़्यादा useful browser है, उस पर से यह आपकी privacy का भी ध्याना कीगा, तो make sure कि आप mostly Google Chrome browser में ही अपना जो भी browsing का process है, शोशिमेडा platform का या banking का process जो भी आप करते हैं, वो Google Chrome browser में करें, यह आपके safety के लिए useful होगा, so keep in mind, तो यहाँ पर आपको Google Chrome browser में जाना है, और यहाँ पर आपको just यह से open कर लेना है, and then, इसके बाद यहाँ पर आपको अपना Facebook account login कर लेना है, इस browser पर, तो जैसे आप अपने Facebook account में login होएंगे, यहाँ पर आपको यह Facebook का जो है नया look आपको लेकर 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 बिलिगा, 2021 में Facebook account, Facebook के जो website है, facebook.com, and Facebook का जो page, दोनों का look पूरी तरीके से modify हो गया है, I mean अभी यह जो भी आपको look दिख रहा है, यह Facebook का नया look है, तो यहाँ पर आप इस Facebook के account में, आपको दो side में Facebook page का option मिलता है, एक तो यहाँ पर right side में, and secondly, यहाँ पर left side में, जो भी आपका Facebook का page है, वो आपको यहाँ पर show हो जाएगा, and now, उसके बाद, यहाँ पर आपको down set में जाना है, यह जो आपका Facebook का page है, जिसका भी name आपको change करना है, बस उस Facebook के page के name पर आपको tap करना, जैसे कि मेरे cases में, मैं इस Facebook के page के name को change करना चाहता हूँ, तो मैं इस पर tap करूँगा, अब उसके बाद, यहाँ पर आपको यह Facebook का चीज आपको देखने को मिल जाएगा, आप अपने Facebook के page के name को change करने के लिए, इसके लिए changes के लिए आपको यहाँ पर जाना है, downside में, downside में यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा, settings का, as you can see, इस पर आपको tap करना है, then third number पर option मिलेगा, page info, as you can see, इस पर tap करना है, and now, उसके बाद, जो भी आपका current Facebook का page का name है, वो आपको यहाँ पर दीख जाएगा, यह जो edit page info है, इसमें आप अपने Facebook page की, यानि कि सिर्फ जो profile के related information है, only profile के related, वो आप इस page info के option में, चे, अनि कि apply कर सकते हैं, जो भी आपको यह चाया, तो आपको अगर अपना Facebook page का username भी create करना है, तो आपको यहाँ पर option मिलता है, अब यहाँ पर यह current name है, इसे tap कर लोगा, आपको यहाँ पर जो भी name आपको रखना है, वो make sure की, जो भी name आप रखे हो, वो एकदम unique होना चीए, जो भी name आप रखे हो, वो और भी किसी other Facebook page जो है, उसका तरफ आपको कोई भी नाम नहीं, यानि कि आपको name copy नहीं करना है, अगर आप वो name यहाँ पर set करोगे, जो already किसी और का Facebook page का name है, तो वो यहाँ पर accepting होगा, तो आपको यहाँ पर unique रखना है, unique name अगर आप यहाँ पर रख दोगे, तो इसको आप यहाँ पर आपको एक green कलदा का sign देखने को मिलेगा, यानि कि यह जो name है, यह unique name है, तो unique name पर आपको green कलदा sign देखने को मिलेगा, तो उसको आप easily हाँ पर set कर सकते हो, तो let's मैं आप पर कोई भी एक unique सा name set कर लेता हूँ, So as you can see, अभी यहाँ पर अगर मैं कुछ take रख दूँ, यानि कि take रख दूँ, as you can see, तो यहाँ पर accept कर लेगा, That's it all about, तो यह होता है, तो आपको यहाँ पर कोई भी unique norm लखना है, And then, उसके बाद यहाँ पर आपको यह वाला sign लेखने को मिल जाएगा, अब उसके बाद यहाँ पर आपको डारेक्री जाना है, डाउन साइट में, यह वाला option आपको दिख जाएगा, as you can see that, तो यह current page का जो name था, वो यह था, और अभी जो new page का name अभी आपको set किया है, वो यह, यानि कि यह review है, उसके बाद नीचे आपको यह option आएगा, यह वाला, यह यहाँ पर बोलता है कि यह निकी 3 दिन तक यह आपको, जो भी आपने नाम आपके set किया है, वो update होने के लिए time लगेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, यहाँ पर जो name है, वो just 15 से 20 मिनिट के अंदर-अंदर ही, आपके Facebook पेज पर update हो जाता है, sometimes यह तुरंथ हो जाता है, बर sometimes यहाँ पर यह एक दिन खा time लेता है, that's it, उसके बाद आपको request, change के option पर tap कर लेना है, तो यहाँ पर जो अपना Facebook पेज का name है, उसे update होने के लिए Facebook यहाँ पर पहले आप जो भी नाम आपने आपने आपे set किया है, उसे Facebook पहले verify करता है, verify करने के बाद ही आपके Facebook पेज पर वो नाम show करता है, अब depending होता है कि जो type का नाम आपने अपने set किया है उसी name के related आपका Facebook page है कि नहीं उसी category के related आपका Facebook page है कि नहीं यह सब भी Facebook verify करता है तो make sure कि जब भी आप अपने Facebook का page का name आप set करो तो वो आपके category याने कि जो topic पर आप video cover करते हैं वो उसी के relate होना चाहिए है जो एक तरीके से आपके लिए useful होगा और Facebook भी उसे easily approval दे देगा तो यहाँ पर अभी जो Facebook का page है उसे update होने के लिए almost 12 hours का time लगता है लेकिन एक बात मैं आपको यह फिर से clear करना चाहता हूँ कि जो Facebook का page का name है वो आप mobile से change नहीं कर सकते हैं इसके आपको PC laptop का ही use करना होगा because mobile version में यह allowed नहीं है जिसका नया Facebook page है उसके लिए लेकिन जिसका Facebook का page old है पुराना है after one year के उपर का है तो ऐसे में आपको कोई problem नहीं होगा लेकिन अगर आपको नया है तो आपको problem होगा तो ऐसे में आपको PC laptop ही use करना है because desktop version में allowed है mobile version में allowed नहीं है but still अगर आपको कुछ भी problem आता है अपने Facebook page के name को लेकर या Facebook username को लेकर account को लेकर तो आप directly मुझे comment कर सकते हैं बरे सोचिम.ड़ प्लाफॉम पर Facebook, Instagram और Twitter पर ती नहीं होगा लिंक दिस्रिप्शन में so दिस विल्प यो इन 2021